परमेश्वर भला है और उसकी भलाई सदा की है। हालेलुया। परमेश्वर के प्रेम को हम जितना जाने उतना कम है। Bible आप जब खोलेंगे, जब आप Bible पढ़ते हैं तो आपको हर जगह परमेश्वर के प्रेम के बारे में पता चलेगा। आप परमेश्वर के प्रेम को महसूस कर सकते हैं। और मेरे भाई, मेरी बहन, ज़रूरी है कि जब हम Bible पढ़ें तो हम उसके मन को समझें, उसके प्रेम को जानें, उसने जो भी हमारे जीवन में काम किया है वो क्या है। Praise the Lord. उसका प्रेम कितना भला है, उसका प्रेम कितना पवित्र है, वो कितना महान है, वो कितना अद्भुत है। सर्वशक्तिमान पिता, प्रभुओं का प्रभु, राजाओं का राजा, जिसने इस ब्रह्मांड को रचा, जिसने हमें और आपको बनाया, जिसने सृष्टि को रचा, उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान देकर हमें बचाया और हमें अपना बना लिया। अद्भुत प्रेम, ऐसा प्रेम और किसी का नहीं है। ऐसा प्रेम और कोई नहीं कर सकता है, कोई नहीं कर सकता है। इसलिए इस प्रेम को Bible में हम बहुत जगह पाते हैं। और मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि आप उसके इस प्रेम को महसूस भी करें। आज मैं आपको चाहता हूं कि आप उसके प्रेम को महसूस करें। हालेलुया। मैं आज आपको उसके प्रेम के बहुत ही गहरी, उसके प्रेम की गहरी विचार, गहरी छाप को मैं आपके सामने लेना चाहता हूं, ताकि आप आप उससे अलग ना हो सके। क्योंकि अगर वो प्रेम हम में आ गया ना, तो हम कभी भी उससे अलग नहीं हो पाएंगे। जब हम ये जान पाएंगे कि परमेश्वर कितना हमसे प्यार करता है और परमेश्वर ने हमें क्या क्या बनाया है, हमारे अंदर क्या संवारा है। Hallelujah, praise the Lord. देखिए, वो भला है और उसकी भलाई सदा की है, इसमें कहीं भी हम कोई संदेह नहीं कर सकते। Praise the Lord, hallelujah. जितने भी भाई बहन यहाँ बैठे हुए हैं सब जानते हैं कि वो अद्भुत है। हालेलुया। और उसने हमारे जीवन में अद्भुत काम किया है। फिलिप्पियों की पत्री से मैं एक वचन आपको पढ़ने पढ़ूंगा और उसके बाद हम आगे जाएंगे। फिलिप्पियों की पत्री एक का छः, एक का छः में अद्भुत ये वचन है, इसको ध्यान से समझने की कोशिश करिए, उसके बाद हमारी बच्ची पढ़ेगी। हालेलुया। मुझे इस बात का निश्चय है कि जिसने तुम में भला कार्य आरंभ किया है वही मसीह यीशु के दिन तक पूर्ण भी करेगा। Praise the Lord, hallelujah. पौलुस कहता है फिलिप्पियों की कलीसिया को कि मुझे पूर्ण निश्चय है, मुझे पूरा विश्वास है कि जिसने, उस परमेश्वर ने तुम में भला कार्य आरंभ कर दिया है।
तुम में भला कार्य बो दिया है, तुम्हें भले कार्य से मिलवा दिया है, तुम्हें इस योग्य बना दिया है कि तुम भला काम करो। Praise the Lord. जिसने तुम में भला काम आरंभ कर दिया है वो यीशु मसीह के आने तक उसे पूर्ण भी करेगा। जब यीशु मसीह बादलों पर सवार होकर आएगा, जब यीशु मसीह हमें लेने आएगा, प्रेज़ the Lord, hallelujah, वो दिन कितना महान होगा, वो दिन कितना अद्भुत होगा जब यीशु बादलों पर सवार होकर आएगा और उसके स्वर्गदूत हर कोने पर होंगे और उसके चुने हुए बादलों पर उठाए जाएंगे। कितना अद्भुत होगा वो दिन, कितना अद्भुत होगा वो नजारा। हर आंख देखेगी, वो भी देखेंगे जिन्होंने उसे भेदा हुआ है। Praise the Lord, hallelujah. कितनी, आप सोचिए वो आशा कितनी महान है, वो आशा कि, उस आशा में कितना जीवन है, उस आशा में कितना आनंद है कि जब हम उस दिन पे जाएंगे, जब हम उस दिन को देखेंगे कि हम यीशु से मिलने जा रहे हैं बादलों पे, वो हमें उठा रहा है, उसके सामर्थ्य से हम बादलों पे उठ रहे हैं। हालेलुया। तो वो क्या कहता है कि मुझे निश्चय निश्चय ये विश्वास है कि जिसने तुम में भला काम आरंभ किया है। भला काम क्या है? भला काम क्या है? Praise the Lord. उसने बहुत सी चीजें हमारे अंदर भली डाल दी हैं। पहले तो हम क्या थे? Praise the Lord. हम अपवित्र थे, दोषी थे, पापी थे, गलत सोच थी, गलत दृष्टि थी, पाप में चल रहे थे, अंधकार की शक्तियां हम पे राज करती थी। लेकिन उसने हमें निकाला, उसने हमें अपना बनाया। Praise the Lord. और हमें इस योग्य बना दिया। और उसके बाद क्या किया उसने कि हमें भला काम डाल दिया, हमें भली चीजें डाल दी, उसकी ज्योति हम में डाल दी। हालेलुया। उसकी आत्मा हम में डाल दी। Praise the Lord. उसका अनुग्रह, उसके अनुग्रह के द्वारा उसने हमें बनाया, संवारा। और वो क्या कहता है कि वो जो भला काम उसने हमें दिया है, वो जो भली चीज उसने हमें दी है, हमें उस भली चीज को बस बस हमें उस भली चीज के अनुसार उस भली चीज को अपने अंदर कायम रखना है। क्या भला काम है आपका? उस भली चीज को जो परमेश्वर ने आपको दी है उसके अनुसार चलना। वो भली चीज जो परमेश्वर ने हम में डाली है, वो ज्योति जो हम में डाली है, उस ज्योति के अनुसार अपने जीवन को चलाना। आप जानते हैं अगर आप पूरी तरीके से ज्योति में रहेंगे, अगर आप पूरी तरीके से उजाले में रहेंगे, तभी आप अंधकार के कामों को देख पाएंगे। हेलो, मैं आपसे बात कर रहा हूं। अगर आप पूर्ण रूप से पूरी तरीके से ज्योति में चलना शुरू करेंगे, ज्योति में रहेंगे, तभी आप अंधकार के कामों को देख पाएंगे। अगर आप अंधकार में चलेंगे और ज्योति को साथ रखने की कोशिश करेंगे तो आप अंधकार के कामों को नहीं देख पाएंगे, नहीं देख पाएंगे। और जो शैतान है वो आपके जीवन में काम करता रहेगा, आप समझ नहीं पाएंगे। क्योंकि परमेश्वर ने हमें भले कामों के लिए ही सृजा है। इफिसियों दो का दस, इफिसियों की पत्री दो का दस कहता है कि परमेश्वर ने हमें भले काम के लिए ही सृजा है। आरंभ से हमारा, उत्पत्ति से हमारी रचना की है। पढ़िए बेटा।
क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए जिन्हें परमेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया।
हाँ, Praise the Lord. हमें सृजा किसके लिए गया था? भले कामों के लिए। हमारी सृष्टि क्यों की थी? ताकि हम भले काम करें। परमेश्वर ने कोई काम गलत करने की, यहां पर परमेश्वर ने इस सृष्टि को बनाया था बहुत ही खूबसूरत। हालेलुया। बुरे काम करने के लिए नहीं, भले काम करने के लिए। किसने किया? क्योंकि हम उसके द्वारा बनाए गए हैं, हम उसके द्वारा सृजे गए हैं कि मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए हैं। मसीह यीशु, देखिए कहीं कहीं आप Bible में यीशु मसीह पढ़ते हैं, कहीं कहीं Bible में मसीह यीशु पढ़ते हैं। इब्रानियों में मसीह का अगर शब्द है मसाया, इब्रानियों भाषा में मसीह को मसाया कहते हैं और यूनानी भाषा में मसीह को क्रिस्ट कहते हैं। और ये एक पदवी है, पदवी समझते हैं? ये जो क्रिस्ट है, मसाया है, ये एक पदवी है। इसको आप नाम के आगे भी लगा सकते हैं, नाम के पीछे भी लगा सकते हैं। इसलिए मसीह यीशु या यीशु मसीह। Praise the Lord. तो जैसे कि यहां पर लिखाया हुआ है कि मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए हैं जिन्हें परमेश्वर ने पहले से ही हमारे लिए तैयार किया है। इसलिए वो कहता है कि मुझे निश्चय है कि जिसने तुम में भला काम आरंभ कर दिया है वो यीशु मसीह के आने तक उसे पूरा भी करेगा। और उसके लिए क्या किया पता आपको? जब आपको वो चुनता है, आप इस चीज को समझने की कोशिश करिएगा मेरी बहन, मेरे भाई, कि परमेश्वर कितना गंभीर है आपके लिए।
पहला पतरस एक का पांच कितना गंभीर है, आपको पता है? उसने आपको चुना है। Bible कहती है यूहन्ना पंद्रह का सोलह कि तुमने मुझे नहीं चुना है, मैंने तुम्हें चुना है। और सिर्फ चुना ही नहीं है, तुमको चुनकर नियुक्त किया है ताकि तुम फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे। Praise the Lord, hallelujah. आपको पता है परमेश्वर ने आपको चुनकर स्थिर किया है और क्या किया है? पहला पतरस एक का पांच क्या कहता है?
जिनकी रक्षा परमेश्वर की सामर्थ से विश्वास के द्वारा उस उद्धार के लिए जो आने वाले,
जिन जो तुम्हारे लिए स्वर्ग में रखी गई है, जिनकी रक्षा परमेश्वर की सामर्थ्य से, यानी कि हमारी रक्षा, बोलिए हमारी रक्षा, हमारी रक्षा परमेश्वर के सामर्थ्य से विश्वास के द्वारा उस उद्धार के लिए जो आने वाले समय में प्रकट होने वाला है की जाती है। आमीन। आपकी रक्षा कौन कर रहा है? परमेश्वर। आपकी रक्षा इस धरती पर परमेश्वर का सामर्थ्य कर रहा है। हमें बस उस भले कामों को, उस भली चीजों को जो परमेश्वर ने हमें दिया है उसको संभाल के रखना है। यह हमारा काम है। जो भला काम उसने हमारे अंदर किया है उसको हमें संभाल के रखना है। हालेलुया। पहला पतरस एक का तेरह निकालिए, तेरह चौदह पंद्रह। Praise the Lord.
इस कारण अपनी अपनी बुद्धि की कमर बांधकर और सचेत रहकर उस अनुग्रह की पूरी आशा रखो जो यीशु मसीह के प्रकट होने के समय तुम्हें मिलने वाला है।
हाँ, एक मिनट, हालेलुया। मेरी Bible में एक वचन ये लिखा हुआ ऐसे, अतः कार्य करने के लिए अपनी बुद्धि की कमर कसकर आत्मा में संयमित हो जाओ। कार्य करने के लिए, कौन सा काम करने के लिए? भला काम करने के लिए। हेलो, आदम को परमेश्वर ने भला काम करने के लिए कहा था कि तुझे इस पूरी पृथ्वी को अपने बस में करना है। Praise the Lord. पिछली बार मैंने क्या बताया था कि अधिकार देने से पहले परमेश्वर ने आशीष दी। अधिकार से पहले आशीष दी परमेश्वर ने, ताकि हम उस भले काम को कर सकें। कैसे कर सकेंगे हम जब तक तो हमारे पास वो अधिकार तो है, लेकिन उस अधिकार को हम कैसे करेंगे, कैसे यूज करेंगे? हालेलुया। वही अधिकार परमेश्वर ने हमें दिया है। इसलिए वो कहता है कि अतः कार्य करने से, भला काम करने के लिए अपनी बुद्धि की कमर कस लो। जो परमेश्वर ने हमारी बुद्धि खोली है, जिन बुद्धि, जिस बुद्धि के द्वारा, जिस परमेश्वर ने हमें बताया है कि कौन सा काम हमें करना है, इस धरती पर हमें कैसे रहना है, मैं आपको बता रहा हूं कि परमेश्वर आपकी रक्षा कर रहा है, परमेश्वर का सामर्थ्य आपकी रक्षा इस धरती पर कर रहा है। लेकिन आप उसकी रक्षा को कैसे महसूस करेंगे? कब? जब आप भले कामों के द्वारा आगे बढ़ेंगे। बार बार हम कलीसिया में ये दोहराते हैं कि हम वही संसारिक कामों के द्वारा अपनी जिंदगी में सुख चाहते हैं। Praise the Lord. वही वही सोच, वही विचार हमारे अंदर, वही लालसा, वही अभिलाषा हमारे अंदर काम करती है। लेकिन परमेश्वर का सामर्थ आपको बचा रहा है। इसलिए वो कह रहा है, अतः काम करने के लिए अपनी बुद्धि की कमर कसकर आत्मा में समर्पित हो जाओ। Praise the Lord. आत्मा में समर्पित हो जाओ मेरे भाई, तभी आप परमेश्वर की योजनाओं को जान पाओगे, तभी आप परमेश्वर के मन को जान पाओगे, तभी आप परमेश्वर के प्रेम को जान पाओगे। अगर आपको परमेश्वर के प्रेम को जानना है मेरे भाई मेरी बहन, तो आपको आत्मा के द्वारा ही काम करना है, क्योंकि वो आत्मा है, वो आत्मा है। अपने आप को समर्पित करो। Praise the Lord. मैं आपको फिर बोलता हूं, Bible में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि आप रोटी के लिए चिंता करें। ये नहीं लिखा हुआ कि आपको चिंता नहीं करनी है। Bible में यह नहीं लिखा हुआ है कि आपको कठिनाइयां नहीं आएंगी, मुसीबत नहीं आएंगी, सब आएंगे। लेकिन Bible यह नहीं कहती कि आप रोटी के लिए चिंता करें, अपने खाने पीने के लिए चिंता करें, नहीं कहती Bible. आपको जो भला काम दिया है, आपको जो परमेश्वर ने काम दिया है, आपको जो परमेश्वर ने इस योग्य बनाया है, अपना सामर्थ्य दिया है और उसके सामर्थ्य से इस धरती पर आपकी रक्षा की जा रही है, आपको उसके अनुसार चलना है। मैं आपको सच बता रहा हूं, हमारा जीवन आम जीवन नहीं है। हम एक मसीह हैं। हम आम इंसानों की तरह जीवन नहीं बिता सकते, ना ही हमें बिताना है। आज अगर आपके बच्चे बाहर जाते हैं और आपके बच्चे जो बाहर जाकर वो देखते हैं कि साहब दूसरे बच्चे ऐसा काम कर रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं या कुछ भी इंजॉय कर रहे हैं लाइफ का, और वो वो कह रहे हैं कि हमें भी करना है। आप साफ साफ अपने बच्चों को बताइए, हमारा जीवन अलग है, हेलो, आपका जीवन जैसे आपका पड़ोसी दे रहा, जी रहा है वैसा आपको जीवन नहीं जीना है। आप अलग हैं, आप चुने हुए हैं, आप आत्मिक हैं, आप भले कामों के लिए सजे गए हैं, गलत कामों के लिए आप सजे नहीं गए हैं। परमेश्वर ने आपको भले कामों के लिए सजा है। तो जिस चीज के लिए आपको सजा है, अगर आप वो काम नहीं करेंगे और दूसरा काम करेंगे तो आप कैसे आशीष पाएंगे? Hello, praise the Lord, आमीन। परमेश्वर ने, मान लीजिए आपको किसी कंपनी में एक सर्विस मिलती है, आमीन, और उस सर्विस में आपको एक मशीन को चलाना है और मशीन को चलाकर आपको कुछ ट्रेडिंग, कुछ आपको उपजाना है, प्रेज़ the Lord, कुछ प्रोडक्ट करना है आपको, और आप वहां मशीन ना चलाएं, आप सिर्फ ऑब्जर्वेशन पर बैठ जाएं तो कैसे चलेगा? जिस काम के लिए आपको बनाया गया है, जिस काम के लिए आपको सर्विस मिली है, आपको वही काम करना पड़ेगा, तभी तो आप सफल होंगे। आप मसीह जीवन में असफल क्यों हो रहे हैं? क्योंकि परमेश्वर ने आपको भले काम के लिए सजा है और आप वही सांसारिक काम कर रहे हैं। संसार को दिखाने के लिए आप अपने जीवन को जी रहे हैं, संसार को खुश करने के लिए आप जीवन को जी रहे हैं। आप भले काम नहीं कर रहे हैं, आप अपने भले कामों को नहीं संभाल रहे हैं, जो परमेश्वर ने कहा है वो काम नहीं कर रहे हैं। तेरहवां क्या है? अतः कार्य करने के लिए अपनी बुद्धि की कमर कसकर आत्मा में संयमित हो जाओ, अपनी पूरी आशा उस अनुग्रह पर रखो जो तुम्हें यीशु मसीह के प्रकट होने पर दिया जाने वाला है। Praise the Lord. क्या लिखा हुआ है? उस अनुग्रह की आशा रखो और सचेत होकर, इस कारण अपनी बुद्धि की कमर बांधकर सचेत रहकर उस अनुग्रह की पूरी आशा रखो जो यीशु मसीह के प्रकट होने के समय तुम्हें मिलने वाला है। वो अनुग्रह, एक अनुग्रह ये था जिसके अंतर्गत परमेश्वर ने आपको चुन लिया। इस अनुग्रह और उस अनुग्रह में बहुत फर्क है। इस अनुग्रह की वजह से आपको मार्ग दिखा, आप पवित्र हुए, आप निष्कलंक हुए, आप निष्पापी हुए, आपने यीशु के बलिदान को जाना, आपने प्रभु की चेतावनी को जाना, आपने परमेश्वर के प्रेम को जाना। लेकिन वो अनुग्रह जो मिलने वाला है वो आपको पिता से मिलवाएगा।
Praise the Lord. हमें उस अनुग्रह के लिए जीना है। ये तो हमें अनुग्रह मिल गया है, हमें भला काम करने के लिए परमेश्वर ने चुन लिया है। अपने सामर्थ्य से परमेश्वर हमारी रक्षा कर रहा है। इसलिए वो कह रहा है अपने बुद्धि की कमर कस लो, क्योंकि शैतान तुम्हारी बुद्धि को विचलित करेगा। इस संसार की अभिलाषा, आंखों की लालसा, जब आप देखते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपनी सहेलियों के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ, तो आपकी बुद्धि विचलित होती है। आपकी बुद्धि विचलित होती है, क्योंकि जो सामने वाला है, जो आपका पड़ोसी है, जो आपका दोस्त है, जो आपकी सहेली है, जो आपका भाई है, आपकी बहन है, उसको नहीं पता है यीशु मसीह की कीमत, उसको नहीं पता है उद्धार की कीमत, उसको नहीं पता है अनंत काल की कीमत, उसको नहीं पिता पता है कि जब बादलों पर यीशु मसीह आएगा तो आपको पिता परमेश्वर के पास लेकर जाएगा, उसको नहीं पता है। इसलिए वो आपके जीने के तरीके पर क्वेश्चन मार्क करता है। अरे भैया तू रात को नौ बजे सो जाता है, तू साढ़े नौ बजे सो जाता है, अरे कौन सोता है यार, बारह बजे तक हम लोग सोते हैं, दो बजे तक। फिर आपके बच्चे भी कहते हैं अरे यार मेरा दोस्त बारह बजे तक सोता है पापा, मुझे भी सोने दो। हम मसीह हैं, हमारा जीवन चार बजे शुरू होता है, पांच बजे शुरू होता है। बच्चा कहता है नहीं मेरा दोस्त सोता है ग्यारह बजे तक, नौ बजे तक। Praise the Lord. हम मसीह, हम कौन हैं हम ये जाने। आप क्यों नहीं आशीष पा पा रहे हैं, आप क्यों नहीं उस सुख को भोग पा रहे हैं? क्योंकि आप ये समझ ही नहीं रहे हैं कि आप कौन हैं। आप नई सृष्टि हैं, आप पूरी तरीके से पवित्र हैं, आप में परमेश्वर ने भला काम करने की क्षमता दी है। हेलो, ध्यान दीजिए, परमेश्वर ने आपके अंदर जो डाला है ना प्रोडक्शन, जो काम करने के लिए जो आपके अंदर पुर्जे डाले हैं, वो पुर्जे कौन से हैं? भले काम करने के पुर्जे हैं वो। हेलो, आपके अंदर परमेश्वर ने नई सृष्टि में जब आप यीशु मसीह में आए, जब आपको पवित्र किया, जब आपको सृजा, तो आप में उसे उसने नया काम करने वाले पुर्जे डाले। आपकी बुद्धि नए काम के लिए बनाई गई है, नई की गई है। आपकी आत्मा नए काम के लिए बनाई गई है। आपका नया मन नए काम के लिए बनाया गया है। इसलिए अगर मसीह होने के बाद अगर आप पुराना काम करते हैं गंदे काम करते हैं, बुरे काम करते हैं, सांसारिक काम करते हैं, तो आप के जो पुर्जे हैं ना, वो सही काम नहीं करेंगे और फिर क्या होगा? आप असफल होंगे। हेलो, आप क्या होंगे? असफल होंगे। शैतान आपका फायदा उठाएगा, आप सक्सेस नहीं होंगे। आपको लगेगा कि मैं फंस गया हूं यार, संसार में रहूं कि कलीसिया में रहूं। हेलो, आप समझ रहे हैं? परमेश्वर ने आपको भले कामों के लिए सृजा है। इफिसियों दो का दस पढ़िए, इफिसियों दो का दस।
क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए हैं जिन्हें परमेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया।
आमीन। दोबारा पढ़िए।
क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए।
हम भले कामों के लिए ही सृजे गए हैं, इसलिए अगर गलत सोच भी आपके अंदर आती है तो जान लो ये शैतान की ओर से। हेलो, हम बुरे काम के लिए सजे ही नहीं गए हैं। Praise the Lord. हम चुने गए हैं, हम सजे गए हैं भले काम करने के लिए। इसलिए अगर आपके अंदर से बुरा काम आ रहा है तो आप उसके लिए नहीं हैं, इसलिए आप सफल नहीं होंगे। इसलिए शैतान काम करेगा और आपके जीवन में शांति नहीं आएगी, अशांति आएगी, आपके घर में अशांति होगी। Praise the Lord. इस चीज को समझिए कि हम किसके लिए सजे गए हैं, मेरा जीवन किसके लिए है। मैं एक भला इंसान हूं, बोलिए मैं एक भला इंसान हूं। विश्वास के संग बोलिए, जोर से बोलिए, मैं एक भला इंसान हूं और भले काम के लिए सृजा गया हूं। इसलिए अगर आप घमंड करते हैं, आप धोखा देते हैं, आप गुस्सा करते हैं, आप मारते पीटते हैं, तो इसका मतलब ये काम आपका नहीं है, ये काम आपका है ही नहीं, आप सजे नहीं गए। और जो काम आपका नहीं है मेरी बहन, अगर आप वो करेंगे तो क्या सफल होंगे?
मुझे खाना खाना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मैं बना नहीं सकता, नहीं बना सकता। कई भाई, कई हमारे ये भाई हैं, ये शिप में शेफ हैं, बहुत बड़े, बहुत ही स्वादिष्ट खाना बन, बनाते हैं। तो अब मैं अगर खाना नहीं बनाता हूँ, क्योंकि मैं खाने के लिए सजा नहीं गया हूँ, तो अगर मैं खाना बनाऊंगा तो क्या आप खाएंगे? नहीं खा पाएंगे आप। अगर मैं आपको खिलाने की कोशिश भी करूंगा तो आपका पेट खराब हो जाएगा, क्योंकि मैं खाना बनाना नहीं जानता हूं, मुझे खाना बनाने के लिए नहीं सजा है। हेलो, क्या आप किसी आदमी से उम्मीद करते हैं कि खाना बनाए? वो आदमी लोग खाना बनाते हैं, नो डाउट अच्छा खाना बनाते हैं, लेकिन उम्मीद किससे की जाती है? औरत से। हाँ, औरत नहीं बनाएगी तो आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे, अरे आपको खाना बनाना नहीं आता। लेकिन अगर आदमी कहेगा कि मुझे खाना बनाना नहीं आता तो आप आश्चर्यचकित हैं, आदमी है, इसका काम नहीं है। अगर वो आता है तो एक प्लस पॉइंट है उसके लिए। लेकिन अगर औरत बोले, बिहाता औरत बैठी हुई है और वो कहती है कि साहब मुझे खाना बनाना नहीं आता, तो आप आश्चर्य, क्या खाना बनाना नहीं आता? क्योंकि वो एक औरत है। हम भले काम के लिए सजे गए हैं, बुरे काम के लिए नहीं सजे गए हैं। इसलिए इसमें क्या लिखा हुआ है? चौदहवां, पहला पतरस एक का चौदह, आज्ञाकारी बच्चों के सदृश अपनी अज्ञानता के समय की पुरानी अभिलाषाओं के अनुसार आचरण मत करो। तुम मसीह हो, प्रेज़ the Lord. और आज्ञाकारी बच्चों की तरह अपनी, अब ध्यान से समझिए इसको, इस वचन को, अपनी अज्ञानता के समय की पुरानी अभिलाषाओं के सदृश ना बनो। यानी कि जब आप पुरानी अभिलाषाओं के सदृश चलते थे तो आप अज्ञान थे, अज्ञानता की वजह से थे, आपको ज्ञान नहीं था कि झूठ बोलना पाप है। नहीं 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 यार, अज्ञान थे आप, धोखा देना चले यार, झूठ बोलकर अगर यार हमें पैसा मिलता है तो चलो, इसमें क्या हुआ झूठ बोलना। लेकिन आज हमें जब ज्ञान मिल गया है कि झूठ बोलना पाप है, धोखा देना पाप है, नहीं। आप जब जान गए कि पाप क्या है, आज हमें ज्ञान मिल गया है, हम समझ गए कि पाप क्या है। क्यों? क्योंकि हमें ज्ञान मिल गया है। उस समय हम अज्ञान थे, जब हम पाप करने के लिए आतुर रहते थे कि नहीं यार पाप भी हो जाएगा चलेगा, लेकिन ये काम मुझे मिल जाए।
मैं जब बॉलीवुड में था, मैं फिल्मों को लेने के लिए, you won't believe कि बॉलीवुड में चापलूसी बहुत है, चमचागिरी बहुत है, किसी की झूठी तारीफ करना ये बहुत है, हर जगह है, ये नहीं कि बॉलीवुड में ही है। आप मानेंगे नहीं, मैं जब मूर्तियों को पूछता था तो मूर्ति के सामने मैं प्रार्थना करता था कि हे मूर्ति मुझे बुद्धि दे ताकि मुझे चापलूसी करने की कला आए, ताकि मैं लोगों को चापलूसी करके काम हासिल कर सकूं। बताइए, ये मेरी प्रार्थना होती थी। क्यों? क्योंकि चापलूसी एक कला है, वो पाप है, ये आज हम जानते हैं। तो अज्ञानता की वजह से हम पाप करते थे, अज्ञानता की वजह से हम अप, हम अपनी अभिलाषाओं में फंसे हुए थे। लेकिन परमेश्वर ने हमें पवित्र किया और हमारी बुद्धि खोली, हमें ज्ञान दिया। Praise the Lord. और क्या ज्ञान दिया? कि हमें सिर्फ उस पर भरोसा करना है, हमें भले काम करने हैं, हमें कोई झूठ नहीं बोलना, हमें कोई धोखा नहीं देना, हमें कोई व्यभिचार नहीं करना, हमें कुछ भी चीज पाने के लिए गलत आचरण नहीं करना, नहीं, ये हमें ज्ञान मिला है। तो लेकिन वो क्या कहता है? आज्ञाकारी बालकों की नाई। अब जो कि हम परमेश्वर के चुने हुए हैं, अब जबकि हमें नया आचरण मिला है, अब जबकि हम नई सृष्टि में हैं, अब जबकि परमेश्वर ने भला काम हमें आरंभ कर दिया है, अब जब हम ये जानते हैं कि परमेश्वर का सामर्थ हमारी रक्षा करता है, तो हम उस भले काम के द्वारा अपने जीवन में स्थिर रहें, भले काम करते हुए स्थिर रहें, भली चीजों को अपने जीवन में, अपने अंदर जो परमेश्वर ने हमें दी है उसको संजो के रखें, क्योंकि आपका बुरा काम आपके अंदर जो भली चीज है उसको निकाल देगा। आपका अंधकार आपकी ज्योति को खत्म कर देगा। अगर आप अंधकार में हैं, परमेश्वर कुछ नहीं कर सकता। परमेश्वर ने आपको ज्योति दी है और शैतान को अंधकार दिया है। अगर आप अंधकार में रहेंगे तो शैतान आएगा आपके अंदर, जैसे पतरस के अंदर शैतान आया था और यीशु ने इसे कहा था कि शैतान ने तुमको गेहूं की तरह पटकने के लिए मांग लिया है। क्यों मांग लिया है? क्योंकि तुम्हारे अंदर घमंड आ गया है, तुम्हारे अंदर अंधकार आ गया है। यीशु मना नहीं कर पाया शैतान को, क्योंकि शैतान को अंधकार दिया है, अंधकार उसका घर है।
और हमारा क्या है घर? ज्योति। हमारा घर क्या है? ज्योति। हमारे काम से कौन से हैं काम? भले काम। शैतान के कौन से काम है? बुरे काम। अगर हम बुरे काम करेंगे अंधकार में जाएंगे, और जब हम अंधकार में जाएंगे तो परीक्षाएं आएंगी, शैतान आपके जीवन में काम करेगा। आप भले काम करेंगे, आप प्रभु में बने रहेंगे, परमेश्वर की उपस्थिति को आप महसूस करेंगे। आप जानिए परमेश्वर के प्रेम को मेरे भाई मेरी बहन। और जो भला काम करता है, प्रेज़ the Lord. यशायाह यशायाह उनचास का दस। कई बार आप ये सोचते हैं कि भले काम करें क्या करें, खाएंगे कैसे, पिएंगे कैसे? भले काम करने से क्या खाना मिलता है क्या? मैं आपको बताता हूं क्या कहता है परमेश्वर। यशायाह उनचास का दस,
वे भूखे और प्यासे न होंगे।
वे भूखे और प्यासे ना होंगे।
आमीन, हालेलुया।
हालेलुया। कौन? जो भला काम करेगा। हालेलुया, बोलिए।
न लहू और न घाम उन्हें लगेगा, क्योंकि
वो भी वो भूखे और प्यासे ना होंगे, न लहू और धाम उन्हें लगेगा, क्योंकि वो जो उन पर दया करता है वही उनका अगुवा होगा। Hallelujah, praise the Lord. मैं आपके लिए पढ़ता हूं, बड़ा अच्छा लिखा हुआ है मेरी Bible में, फिश Bible में। मैं आपको इसके लिए पढ़ता हूं। वे भूखे और प्यासे नहीं होंगे। ये दे दीजिए, ये परमेश्वर की गारंटी है, ये परमेश्वर की गारंटी है। अगर आपको लगता है कि आप भूखे प्यासे होंगे तो परमेश्वर ने गारंटी ली है। वो क्या कहता है? वे ना तो भूखे होंगे और ना प्यासे, उन ना उन्हें झुलसाने वाली धूप ना लू से कुछ हानि होगी, क्योंकि जिसने उन पर तरस खाया है वही उनकी अगुवाई करेगा और उन्हें जल के सोतों के पास लेके जाएगा। अरे हम पर उसने तरस खाया है, हम क्या थे और क्या बन गए, कौन थे हम लोग? मौत का डर, पड़ोसी का डर, हर पल डर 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 हमें सताता था। डर में जिंदगी जी रहे थे हम लोग। लेकिन आज परमेश्वर ने हमें हम पर तरस खाया है और क्या किया है? हमें दलदल के कीचड़ में से निकालकर, भजन संहिता चालीस का दो, स्थिर क्या किया है? चट्टान पर स्थिर किया है। Praise the Lord. और वो कह रहा है कि जिसने तुझ पर तरस खाया है वही तेरे आगे आगे चल रहा है।
मेरे भाई, वो क्या कहता है? जिसने तुझ पर तरस खाया है वही तेरी अगुवाई करेगा। आपको करना और आपको और मुझे करना क्या है? मुझे बस उसके पीछे चलना है और कुछ भी नहीं करना मेरी बहन। परमेश्वर का सामर्थ मेरी रक्षा कर रहा है, उसकी आत्मा मेरी अगुवाई कर रही है, उसका वचन मुझे शक्ति दे रहा है। मुझे क्या करना है? मुझे तो सिर्फ उसके अनुसार चलना है। जिस दिन आप इस चीज को समझ गए ना मेरे भाई मेरी बहन, कोई तकलीफ नहीं, कोई टेंशन, कोई चिंता नहीं है। जिसने मुझ पर तरस खाया है वो मेरी अगुवाई करेगा। मुझे बस यीशु के पीछे चलना है। वो कहां जा रहा है मुझे सोचना भी नहीं है वो क्या कर रहा है। उसने मुझे मार्ग दिखाया है। ना वो भूखे होंगे, ना वो प्यासे होंगे, ना झुलसाने वाली आग उनको लगेगी, क्योंकि जिसने तरस खाया है वो अगुवाई करेगा। और अगर आप भैया भूखे हैं, अगर आपको भूख से लगता है डर, अगर आपको प्यास से लगता है डर, अगर आपको लगता है कि झुलसाने वाली आग आपको जलाएगी, तो मेरे भैया आपने यीशु को पहचाना नहीं है। अभी तक आप यीशु के पीछे नहीं चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं। आप में अंधकार है, आप भले काम नहीं कर रहे हैं, आप संसार में। वो सीधा काम कह रहा है। उसने अपनी आत्मा हमें दी है अगुवाई के लिए, हमारी बुद्धि खोली है उसने। हम फिर भी ना चलना जाएं। चर्च में बैठकर भी अगर हम वीडियो ही देखते रहें तो क्या करेगा प्रभु? क्या करेगा प्रभु? कुछ कर सकता है? अगर मैंने ठान लिया कि नहीं मैं अच्छा काम नहीं करूंगा, तो क्या करेगा प्रभु? नरक का द्वार खुला हुआ है, आपको नरक में जाना पड़ेगा। सीधी सी बात है, जैसा करोगे, जैसा बोगे वैसा ही पाओगे। जितना बोगे उतना ही काटोगे। इसलिए अपने आप को धोखा मत दो। आप परमेश्वर को नहीं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं। अगर आप परमेश्वर के रास्ते पे नहीं चल रहे हैं मेरे भाई, अगर आप वो भले काम को जो परमेश्वर ने आपको दिया है, अगर आप उसके अनुसार जीवन नहीं बिता रहे हैं मेरे भाई मेरी बहन, और फिर आप दोष लगा रहे हैं, तो आप गलत हैं, आप गलत हैं। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए प्रभु ने जो भला काम हमें दिया है, उस भले काम के अनुसार हमें जीवन को बिताना है। Praise the Lord. परमेश्वर के प्रेम को महसूस करिए।